गाइस, आरबीआई की तरफ से और एनपीसीआई की तरफ से यूपीआई ट्रांजैक्शन किस बैंक के सबसे ज्यादा फेल्ड होते हैं, इस प्रकार का एक डाटा निकल के आया है, जिसमें कुछ बैंकों के नाम बताए गए हैं कि इन बैंकों का यूपीआई ट्रांजैक्शन सबसे ज्यादा फेल्ड होता है। तो आज की इस वीडियो में जानेंगे कि वो कौन-कौन सी बैंक है और अगर आप यूपीआई से सबसे फास्ट पेमेंट करना चाहते हैं, आपका ट्रांजैक्शन कभी फेल्ड ना हो, तो आपको किन-किन बैंकों में अकाउंट ओपन करना चाहिए, आज इस वीडियो में डिटेल्स में हम बात करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। नमस्कार, मेरा नाम मनीष प्रजापति, आप सभी का एक बार फिर से वेलकम एक न्यू वीडियो में। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक जरूर कर देना। पेमेंट फेल्ड होने का मतलब सिंपल सा होता है कि जब आप किसी व्यक्ति को पेमेंट सेंड कर रहे होते हैं गूगल पे, फोन पे, पेटीएम या किसी भी यूपीआई ऐप से, तो आपके बैंक खाते से पेमेंट कट गया, बट सामने वाले व्यक्ति को पेमेंट रिसीव नहीं हुआ, तो इस प्रकार से पेमेंट फेल्ड होता है। और आरबीआई ने यह साफ-साफ बताया है कि जब भी किसी व्यक्ति का UPI payment failed होता है तो वो ट्रांजैक्शन एनपीसीआई यूपीआई की तरह से डिक्लाइन नहीं होता है। एनपीसीआई का और यूपीआई का कोई भी सर्वर डाउन वगैरह नहीं होता है। ये सारे ट्रांजैक्शन आपकी बैंक की वजह से होते हैं। बैंक का जो सर्वर है वो सही नहीं होता है, टेक्निकल इशू होता है, या फिर सामने वाले व्यक्ति का बैंक का सर्वर सही नहीं होता है जिसको आप पेमेंट सेंड कर रहे हैं, तो आपका ट्रांजैक्शन डिक्लाइन होता है। क्योंकि UPI payment सक्सेसफुली होने के लिए दोनों बैंकों का सर्वर सही होना जरूरी है। जैसे मैं आपको पेमेंट सेंड कर रहा हूं तो आपके बैंक का सर्वर सही होगा और मेरी बैंक का सर्वर सही होगा तो ही पेमेंट सेंड होगा। अगर मेरी बैंक का सर्वर सही भले है बट आपकी बैंक जो रिसीवर बैंक है उसका सर्वर अगर खराब है तो भी पेमेंट डिक्लाइन हो जाती है। चलिए अब हम बात करते हैं कि वो कौन-कौन सी बैंक हैं जिनका यूपीआई ट्रांजैक्शन सबसे ज्यादा फेल्ड होता है, और ये सारा डिटेल्स चलिए समझते हैं एनपीसीआई की वेबसाइट पर और आपको डिटेल्स में बताते हैं।
तो गाइस अभी मैं आ चुका हूं एनपीसीआई की ऑफिशियल वेबसाइट पर। आप यहां पर देख सकते हैं national payment corporation of India की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहां पर आपके लिए सारी बैंकों का जो डाटा है वो देखने को मिल जाएगा कि किस बैंक के ट्रांजैक्शन सबसे ज्यादा फेल्ड होते हैं। अब यहां पर देखिए आपके लिए एक ऑप्शन मिलेगा बीडी का, एक मिलेगा टीडी का। बीडी का मतलब होता है बिजनेस डिक्लाइन और टीडी का मतलब होता है टेक्निकल डिक्लाइन। और जो बीडी वाला ट्रांजैक्शन डिक्लाइन होता है ये हमारी गलती से होता है, मतलब कभी हमने गलत पिन डाल दिया यूपीआई का, या हमारी यूपीआई की लिमिट क्रॉस हो गई फिर भी हम पेमेंट कर रहे हैं, तो इस प्रकार से हमारी गलती से कुछ अगर पेमेंट फेल्ड हो रहा है तो वो होता है बिजनेस डिक्लाइन। लेकिन जब बैंक की तरफ से कोई इशू होता है तो वो ट्रांजैक्शन आता है टेक्निकल डिक्लाइन में। और ये देखिए टेक्निकल डिक्लाइन का सारा डिटेल्स यहां पर मिल जाएगा आपको। सबसे पहले यहां पर देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम है, जिस, जिसका देखिए यहां पर परसेंट रेशियो 0.22% है, जो कि काफी अच्छा है। जिस बैंक का परसेंट रेशियो आपको 1% से ऊपर मिलता है, समझिए कि उसका ट्रांजैक्शन बहुत ज्यादा डिक्लाइन होंगे। इसी प्रकार से देखिए आगे नाम आता है एयरटेल पेमेंट बैंक का, तो एयरटेल पेमेंट बैंक का रेशियो है 1.1%। यहां पर एयरटेल पेमेंट बैंक के ट्रांजैक्शन भी ज्यादा फेल्ड होते हैं यूपीआई से। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का रेशियो है 2% भाई, तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के भी यूपीआई ट्रांजैक्शन बहुत ही ज्यादा फेल्ड होते हैं।
इसी प्रकार सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का रेशियो देखिए 1.74% है, तो यहां पर इस बैंक के भी बहुत ही ज्यादा ट्रांजैक्शन फेल्ड होते हैं यूपीआई से। सिंपल सी बात यहां पर समझ लो आपकी, जो ग्रामीण बैंक और पब्लिक सेक्टर की बैंकें हैं उनके ट्रांजैक्शन बहुत ही ज्यादा फेल्ड होते हैं यूपीआई से। रेशियो आपके सामने है, यहां पर आप देख भी सकते हैं। आंध्र प्रदेश ग्रामीण विकास बैंक है जिसका रेशियो 2.28% है। जियो पेमेंट बैंक का भी रेशियो देखिए यहां पर 3.59% है, जो कि काफी ज्यादा घटिया है। तो इस प्रकार से देख लेना है आपके लिए। अगर मैं इसी लिस्ट में आपको दिखाऊं एचडीएफसी बैंक तो देखिए 0.22% है। फेडरल बैंक का 0.06% जो कि सबसे मस्त फेडरल बैंक का है भाई, मतलब यहां पर फेडरल बैंक में यूपीआई ट्रांजैक्शन फेल्ड ना के बराबर होते हैं। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का देखिए 0.06% है। Yes bank का 0.17% जो कि काफी बढ़िया है। आईसीआईसीआई बैंक का रेशियो देखिए सबसे मस्त है 0.05%। आईसीआईसीआई बैंक की ट्रांजैक्शन सबसे कम फेल्ड होते हैं यूपीआई से। तो ये रेशियो यहां पर आपको देख लेना है। इसी प्रकार से एक रेशियो यहां पर मिलता है आपके लिए डेबिट रिवर्सल सक्सेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्या होता है, जैसे आपने किसी व्यक्ति को यूपीआई से पेमेंट किया, अब वो पेमेंट फेल्ड हो गया, तो भाई फेल्ड होने के बाद पैसा कट गया हमारा बैंक से, अब वो वापस कितने समय में आता है, यहां पर ये रेशियो वो चीज दिखाता है। तो यहां पर भी आप देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का 97.79% है, जो काफी अच्छा है। Yes bank का देखिए यहां पर 98.82% है। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का यहां पर 68% है। और बंधन बैंक का देखिए बहुत ही गिरा हुआ है 4.32% है, मतलब बहुत ही लेट पैसा आता है। अब यहां पर देखो ये जो यहां पर रेशियो है इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि पैसा आपका आता ही नहीं है। यहां पर ये रेशियो ये दिखाता है कि कितनी जल्दी पैसा आता है। जैसे आपने पेमेंट किया किसी व्यक्ति को, अब पेमेंट फेल्ड हो गया तो आपके बैंक अकाउंट से पैसा कट गया और सामने वाले व्यक्ति को पैसा नहीं मिला, तो ऐसे में पैसा आपका रिवर्स आएगा। अब इसका टाइम होता है थ्री वर्किंग डे से लेकर के सेवन वर्किंग डे का। बट कुछ बैंकों का पैसा आपने देखा होगा कि पांच मिनट के अंदर ही आ जाता है, दो मिनट में आ जाता है। कुछ बैंकों का पैसा तीन दिन बाद आता है। तो यहां पर वही रेशियो दिखा रहा है किस बैंक का पैसा सबसे जल्दी आता है आपके बैंक में रिवर्स होकर के, बस ये चीज है यहां पर, ठीक है। बाकी का पैसा सबका आ जाता है बराबर। तो आपको वहां पर एक बार खुद से देख लेना है कि आपकी बैंक का रेशियो क्या है। इसका जो लिंक है हम Teligram Group में डाल देंगे। Teligram Group का लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं और वहां से इस पीडीएफ को देख सकते हैं। अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई वीडियो को लाइक करिएगा। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।